भगोड़े कारोबारी विजय माल्या के भारत प्रत्यर्पण मामले में कुछ होता नजर नहीं आ रहा है। सुप्रीम कोर्ट में विजय माल्या के मामले में सुनवाई हुई, जिसमें भारतीय विदेश मंत्रालय ने कोर्ट को बताया है कि माल्या के प्रत्यर्पण का आदेश ब्रिटेन की सर्वोच्च अदालत ने दिया था, लेकिन उसका कोई असर नहीं हुआ है। केंद्र सरकार का कहना है कि ब्रिटेन में विजय माल्या पर कुछ गोपनीय कार्यवाही चल रही है, जिसकी जानकारी भारत को भी नहीं दी गई है और जब तक ये कार्यवाही पूरी नहीं होती है, माल्या के प्रत्यर्पण पर कोई फैसला नहीं होगा। वहीं पिछले दिनों भगोड़े कारोबारी विजय माल्या की कंपनी ने सुप्रीम कोर्ट को बताया था कि वह भारतीय बैंकों को बकाया रकम चुकाने के लिए चौदह हजार करोड़ रुपए देने के लिए तैयार है। कंपनी ने यह भी कहा था कि उसकी कुल संपत्ति उस पर बकाया कर्ज से अधिक है। बता दें कि भगोड़े कारोबारी माल्या ने बंद हो चुकी एयरलाइंस कंपनी किंगफिशर के लिए बैंकों से नौ हजार करोड़ रुपए का कर्ज लिया था, लेकिन कर्ज चुकाए बिना लंदन भाग गया और अब लंदन में उसके प्रत्यर्पण के लिए केस चल रहा है।
Quack, quack.